ये what, why और how समझेंगे कि diabetes आखिर होती क्या है, ये क्यों होती है हमारे शरीर के अंदर, और हम इससे अगर किसी को फायदा देना चाहते हैं, किसी को अगर सिम्टोमेटिक रिलीफ देना चाहते हैं या थोड़ा बेहतरी की तरफ अगर उसके शरीर को लेकर जाना चाहते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप ये ज़रूर जान लीजिए कि ये जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो उनका पर्पस, ये ये जो सेशन है उसका पर्पस है एजुकेशनल पर्पस के लिए है ये सेशन, और इसका दवाई से, ट्रीटमेंट से, डायग्नोसिस से, किसी को क्योर करने से या डिजीज़ को मिटिगेट करने से कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं और हम लोग समझते हैं कि diabetes होता क्या है और diabetes होता कैसे है, और साथ ही साथ इसको अगर हमें आ, मतलब अगर हम एलोपैथी की बात करें तो उस वो क्या फंक्शन परफॉर्म करती है हमारे शरीर में, खास करके diabetes के संदर्भ में, और अगर हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट लेते हैं तो उसका क्या रोल है शरीर के अंदर, इसको हम लोग डिटेल में समझते हैं। तो फ्रेंड्स, diabetes क्या होती है? Diabetes एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है जिसमें आ, हमारे धमनियां और शिराओं में आ, रक्त जो है, रक्त में ज़्यादा शुगर हो जाता है या ज़्यादा glucose हो जाता है। अमूमन तीन तरीके के diabetes होते हैं। एक टाइप, पहले वाले को type 1 कहते हैं, दूसरे को type 2 कहते हैं और तीसरे को जेस्टेशनल diabetes कहते हैं। ये खास करके प्रेग्नेंट महिलाओं में होने वाला diabetes होता है। अब ये जो type 1 का diabetes है, ये एक ऐसी क्रॉनिक कंडीशन है जिसमें शरीर insulin बनाता ही नहीं है। तब जब शरीर insulin बनाएगा ही नहीं तो insulin जो कि चाहिए आपको आ, अपने blood sugar को पचाने के लिए या glucose को पचाने के लिए, तो insulin ही नहीं रहेगा तो glucose पचा नहीं पाएंगे आप। Glucose नहीं पचा पाएंगे तो बहुत ही आपातकालीन स्थिति हो सकती है। इस वजह से ऐसे लोगों को जिनके शरीर के अंदर insulin पैदा करने की ताकत ही नहीं है, उन लोगों को type 1 diabetes होता है और इसका कोई भी इलाज नहीं है, इसका कोई भी उपचार नहीं है। इसको सिम्टोमेटिक रिलीफ दे सकते हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन इससे ज़्यादा कोई नहीं, कुछ नहीं कर सकते, ना ही एलोपैथी में ना ही सप्लीमेंटेशन में। Type 2 diabetes, वर्ल्ड में जितने लोगों को भी diabetes है उनमें से 95 टू 97% diabetes जो है type 2 होता है, जो कि हमारे जीविका की वजह से अमूमन होता है। ये शरीर की ऐसी एक क्रॉनिक कंडीशन है जो कि शुगर को प्रोसेस करने की या glucose को प्रोसेस करने की क्षमता हमारी कम कर देती है। अब सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि ये glucose या शुगर हम क्या कह रहे हैं। <clears throat> आप देखिए, कि हमारा जो शरीर है <clears throat> वो शरीर glucose से एनर्जी बनाता है या glucose को बर्न करता है, कार्बोहाइड्रेट को बर्न करता है और एनर्जी बनाता है। हम जब खाना खाते हैं तो मूल तौर पे तीन तरीके का खाना हम खाते हैं मोटे तौर पे। एक कार्बोहाइड्रेट होता है, फिर प्रोटीन होता है और फिर फैट होता है। ये तीन ही तरह के खाने हैं जो कि हम अमूमन खाया करते हैं। लेकिन इन तीन तरहों के खाने में क्या होता है कि अब फैट को शरीर स्टोर करता है कुछ हद तक, कुछ फैट आपके शरीर के रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए चाहिए, प्रोटीन भी आपके रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए चाहिए, और कार्बोहाइड्रेट को शरीर आ, मतलब छोटे आकार में लेता है। आप देखिए कि आप जब खाना खाते हैं तो खाना बहुत बड़ा टुकड़ा होता है। आप सोचिए इतना बड़ा निवाला तो आपके सेल के अंदर जाएगा नहीं, क्योंकि कोशिका आपकी बहुत छोटी होती है, सेल्स आपकी बहुत छोटी होती है। अब छोटी सेल के अंदर अगर खाने को घुसाना है तो खाने को भी छोटे आकार में बदलना पड़ेगा। तो आप देखिए कि पहले हम बड़ी रोटी को छोटे आकार में तोड़ने के लिए हाथ से तोड़ते हैं और फिर मुंह में डालने के बाद कई बार चबाते हैं तो खाना ब्रेक डाउन होता है मुंह में, फिर गले से जाता है जब पेरिस्टालसिस के द्वारा, तब भी खाना टूटता है, स्टमक में डाइजेस्टिव एंजाइम्स मिलते हैं उसमें, तब भी खाना टूटता है, फिर हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन से होकर गुजरता है तब भी खाना टूटता है, और कई सारे अलग-अलग हिस्सों में खाना टूटता है। टूटने के बाद कार्बोहाइड्रेट से बनता है glucose, और glucose फिर हमारे धमनियां और सिराओं के जरिए, हमारे रक्त के जरिए वो हमारी कोशिकाओं के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाता है और वहां पर जाकर वो बर्न होता है, वहां पर वो ईंधन की तरह इस्तेमाल होता है और ईंधन की तरह इस्तेमाल होके फिर वहां से एनर्जी प्रोड्यूस होती है। अभी जो मेरे शरीर के अंदर एनर्जी है कि मैं आपसे बातें कर पा रहा हूँ, लोगों के अंदर एनर्जी रहती है कि वो दौड़ भाग बड़ी भरी जिंदगी में सारी की सारी दौड़ दौड़ भाग कर पाते हैं, तो इसके लिए ईंधन चाहिए और वो ईंधन हमारे खाना, हमारा जो खाना है वो ईंधन को प्रोवाइड करता है। हम जो खाना खाते हैं उसी से शरीर, वो उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, उसी को शरीर glucose में कन्वर्ट करता है और फिर glucose से एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो ये अलग-अलग हिस्सों में खाने को तोड़ा जाता है। अभी क्या है कि शरीर का इस glucose को पचाने का कि अगर क्षमता कम हो जाए तो उसको type 2 diabetes कह सकते हैं। आशा करता हूं कि मैं समझा पाया हूं और आगे चल के मैं और डिटेल में भी समझाऊंगा ताकि अभी जो मैं बता पाया हूं उसको और क्लियरली आप समझ सकें। फिर जेस्टेशनल diabetes क्या होता है कि प्रेग्नेंट जब महिलाएं होती हैं तब उनके शरीर के अंदर अंदरूनी तौर पे बहुत सारे चेंजेस आते हैं। आपको बाहर से उनके शरीर का आकार निश्चित तौर पे बदलता हुआ नजर आता है, उनके शरीर का जो पेट वाला हिस्सा है वो थोड़ा आगे की तरफ आ जाता है, उनका शरीर भी थोड़ा सा मतलब फूल सा जाता है। तो शरीर के अंदर अंदरूनी तौर पे बहुत सारे चेंजेस आते हैं और उनको अपने लिए तो खाना ही होता है, अपने बच्चे के लिए भी खाना होता है। इसकी वजह से उनकी भूख बढ़ जाती है, उनका डाइ-, उनका डाइटरी इंटेक बढ़ जाता है और ऐसे केसेस में कभी-कभी ऐसा होता है कि उनका, अ, अपने मतलब प्रेग्नेंट रहने के दौरान उनका blood sugar जो है वो बढ़ जाए या उनको diabetes लगने लगे, ऐसा हो सकता है। उसको जेस्टेशनल diabetes कहते हैं। अब ये तो हमने समझ लिया कि diabetes होती क्या है और होती किस, कितनी तरह की है। अब हम कुछ ऐसे शब्दों को समझते हैं बेहतर तरीके से ताकि हम इस प्रोसेस को और अच्छी तरह से समझ पाएं। तो ये कुछ टर्म्स हैं, ये कुछ शब्दावली है जिसको अगर हम डिटेल में समझते हैं तो हमारे लिए diabetes को समझना और आसान हो जाएगा। सबसे पहले हम समझेंगे शब्द insulin को। Insulin क्या होता है? Insulin एक ऐसा हार्मोन है जो बॉडी को फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए मदद करता है। अब जो खाना हम खाते हैं वो खाने को हमें एनर्जी में कन्वर्ट करना है। आप सोचिए कि आप थके हारे महसूस कर रहे हैं, आपको भूख लग रही है, आपको निर्बल लग रहा है, दुर्बल लग रहा है, लेकिन आप जब खाना खाते हैं तो आप थोड़ा सा खाना खाने के बाद आप तरोताजा महसूस करते हैं, आपको लगता है हाँ अभी अभी थोड़ी ताकत आ गई है। तो खाना जो है आपके शरीर में एनर्जी बनाता है, लेकिन एनर्जी बनाने के लिए उसे insulin की जरूरत पड़ती है। अगर insulin नहीं होगा तो फूड को सही तरीके से एब्जॉर्ब करके एनर्जी में बदला नहीं जा सकता। यानी कि शरीर को खाने से एनर्जी बनाने के लिए insulin की आवश्यकता पड़ती है। Insulin ही है जो कि सेल के डक्ट के अंदर उसको लेकर जाता है। अब बीटा सेल क्या होती है भाई? बीटा सेल वो सेल होती है जो कि insulin बनाती है। Insulin की जो जन्मदाता है, insulin को पैदा करने आ, वाली जो सेल होती है उसको बीटा सेल कहते हैं। इतना इतनी सी परिभाषा इसकी समझने के लिए काफी है। पैनक्रियाज क्या होता है? बीटा सेल जो होती है वो पैनक्रियाज के अंदर होती है। इसी वजह से हम कहते हैं कि पैनक्रियास में insulin बनता है। कौन बनाता है? बीटा सेल बनाती है। पैनक्रियास के अंदर बीटा सेल नाम की एक सेल होती है जो कि insulin को बनाने insulin बनाती है। जब भी हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद शरीर को सिग्नल मिल जाता है कि शरीर के अंदर खाना पहुंच गया है, उसको पचाने के लिए insulin की जरूरत पड़ेगी। तो बीटा सेल्स होते हैं, अरे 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 चलो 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 हम काम पे लगते हैं, अरे insulin बनाते हैं यार, वो खाना पहुंच गया शरीर के अंदर, हमारी जरूरत पड़ेगी, चलो चलो चलो। अभी जितनी भी बीटा सेल्स हमारे सिस्टम में एक्टिव है वो बीटा सेल्स insulin बनाना शुरू कर देती है। तो पैनक्रियास क्या है? एक ग्लैंड है या एक ऑर्गन है जो कि एंजाइम्स को प्रोड्यूस करता है हमारे डाइजेशन के लिए। बीटा सेल्स के अलावा भी और भी का प्रोडक्शन के अलावा भी और भी कुछ कुछ काम है पैनक्रियास के। अब glucose क्या होता है? आप गौर करेंगे कि आप करेले की सब्जी क्यों ना खा लें। देखिए लोग शुगर दो बार मापते हैं, एक मापते हैं फास्टिंग, एक मापते हैं मापते हैं पोस्ट पेरेंडियल। जब पहले मापते हैं और बाद में मापते हैं, खाना खाने के पहले और खाना खाने के बाद में। आप देखेंगे कि आप चाहे कुछ भी खाएं शरीर के अंदर, वो बनेगा glucose ही।
आप अगर करेले की सब्जी खाएं, आपने शुगर का टेस्ट करा लिया खाने से पहले और आपने फिर उसके बाद करेले की सब्जी खाई, करेले की सब्जी खाने के बाद भी अगर दो घंटे बाद आप ब्लड का शुगर चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपने जब फास्टिंग में, मतलब शुगर आपको खाना खाने के पहले जो आपने ब्लड का टेस्ट किया था और जो आपने खाना खाने के बाद टेस्ट किया है, वो करेला खाने के बाद भी आपका glucose बढ़ जाएगा। अब आप सोचेंगे करेले में तो चीनी थी नहीं, तो ये glucose कहाँ से आया जी? ये आप आ, आपको समझना पड़ेगा कि आप चाहे जो कुछ भी खाएं शरीर के अंदर बनेगा glucose ही। शरीर उसको एनर्जी में कन्वर्ट अगर करना है तो वो glucose में ही बदलेगा उस खाने को, ताकि वो आसानी से उसको एब्जॉर्ब कर पाए। तो आप देखिए glucose एक एक ऐसा फंक्शनल चीज है जिससे हम एनर्जी बनाएंगे, तो glucose ही है जिसमें शरीर कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट करता है। अगर कभी-कभी आपका कार्बोहाइड्रेट बहुत कम है तो वो क्या करता है, आपके शरीर के अंदर जो जमी हुई चर्बी है, जमा हुआ फैट है, उसको एनर्जी में कन्वर्ट करना शुरू करता है। तो अमूमन glucose की जरूरत पड़ती है हमारे शरीर को एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। एक सिंपल किस्म का कार्बोहाइड्रेट है। आ, इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में समझते हैं। आप जैसे हर किसी के घर में एक किचन होता है जहां पर खाना पकाया जाता है, ठीक उसी तरह से जो हमारी आ, आ, सेल होती है, हमारे शरीर के अंदर जो करोड़ों अरबों कोशिकाएं हैं, हर कोशिका के अंदर उस कोशिका का किचन होता है या आ, मतलब रसोई घर होता है जिसमें सेल का खाना बनता है या जिसमें glucose को बर्न करके वो एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाता है। अब ये माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये glucose को प्रोसेस करती है या glucose को खपाती है, glucose glucose को काम में लेती है। अभी तक ये प्रोसेस आपको बहुत पेचीदा लग रहा होगा, लेकिन आ, मैं सरल शब्दों में ही आपको समझाने की चेष्टा करूंगा ताकि आपको अगर कोई पूछे कि ये होता क्या है और ये काम कैसे करते हैं सप्लीमेंट्स, तो आप समझा पाए कि क्या एग्जैक्टली करते हैं प्रोडक्ट्स हमारे। और ये सरल भाषा में मैं आपको बताऊंगा। एक बार रिकैप कर देता हूं कि insulin क्या करती है, फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करने में मदद करती है, glucose को एब्जॉर्ब करने में मदद करती है। बीटा सेल insulin बनाती है, पैनक्रियास, बीटा सेल पैनक्रियास में ही पाई जाती है और पैनक्रियास में ही insulin का बनना हो पाता है। इसके अलावा glucose वो है जिसको पचाकर शरीर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये वही है जिसको ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है हमारे शरीर के अंदर। और ये कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? आ, हमारे आ, जो हमारी कोशिका है, कोशिका के रसोई घर में, जिसका नाम है माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये रसोई घर है हमारे आ, मतलब हमारे सेल का रसोई घर है, जहां पर एनर्जी कन्वर्ट, एनर्जी बनाई जाती है। और glucose को, जैसे मान लीजिए आप अगर दौड़ रहे हैं, अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं, अगर आप साइकिलिंग कर रहे हैं, तो आपके पैर के अंदर जो कोशिका है उसको ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है पैडल चलाने में। अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं तो हाथ पैर आप चला रहे हैं, तो हाथ पैर अगर थोड़ी देर तक चलाते रहे तो हाथ दुख जाएगा। अगर आप बहुत देर तक हाथ ऐसे करके रखे, ऐसे करके, तो थोड़ी देर में आपका हाथ थक जाएगा। ऐसा है ना? क्यों थक जाएगा? क्योंकि ये कोशिका ग्रेविटी के अगेंस्ट मेहनत कर रही है और इस कोशिका के अंदर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए glucose बर्न किया जा रहा है। जो भी शरीर में आपने कल रात को खाया था उसमें से जो भी अभी तक रिजर्व के तौर पे आपके शरीर ने बचा के रखा है उसको यहाँ इस हाथ की जो कोशिका है, या जब आप पैडल चला रहे हैं साइकिल का, तो जब आपके पैर की जो कोशिका है वो glucose को बर्न कर रही है, आपके ब्लड से जो आ रहा है उस glucose को बर्न करके वो एनर्जी प्रोड्यूस कर रही है। अब स्वाभाविक सी बात है कि एक समय आएगा जब glucose का आना कम हो जाएगा, लेकिन आपका शरीर अभी भी कड़ी मेहनत कर रहा है तो उसको तो ज्यादा से ज्यादा glucose चाहिए। तो ऐसे में क्या होता है कि शरीर आपका थक जाता है, थक, आपके शरीर को इनफ glucose या इनफ ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, तो शरीर जो है थक जाता है। शरीर बोलता है अब हम और नहीं कर पाएंगे, हम थक गए हैं, है ना। तो ये पूरा प्रोसेस है। अब इस प्रोसेस को हम लोग थोड़ा सा टेक्निकली समझते हैं कि होता क्या है। जब भी हम खाना खाते हैं तो खाने को कार्बोहाइड्रेट में बदला जाता है, या कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं उनको ब्रेक डाउन किया जाता है glucose में, और ये शरीर की प्रक्रिया है। जब खाना खाते हैं तो स्टमक के अंदर बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स उसमें मिक्स होते हैं और खाने को कार्बोहाइड्रेट से glucose में बदल देते हैं। अब ये glucose जैसे जैसे आगे जाता है वैसे वैसे इस glucose को insulin की जरूरत पड़ती है। आप देखिए कि अगर आप सरकारी दफ्तर में गए हैं, एग्जाम्पल समझिएगा, अगर आप सरकारी दफ्तर में गए हैं और आपको अगर बड़े बाबू तक, बड़े साहब के तक फाइल को पहुंचाना है, अपनी फाइल को या अपने किसी कागज को पहुंचाना है, तो कौन लेकर जाएगा? पियोन लेकर जाएगा ना। मान लीजिए अगर पियोन नहीं ऑफिस आया है तो आपकी फाइल आप तो पहुंचा नहीं सकते, क्योंकि सरकारी दफ्तर में ऑफिस के अंदर तो पियोन ही जा पाएगा, आप तो जा नहीं पाएंगे। यानी कि अगर पियोन ना हो तो आपकी फाइल अंदर तक पहुंचेगी ही नहीं, या अगर पियोन आपसे नाराज हो जाए तब भी नहीं पहुंचेगी, या पियोन को अगर आप कुछ ऐसा नहीं देते तो वो नहीं पहुंचे पहुंचेगी फाइल। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो जैसे सरकारी दफ्तर में पियोन एक फाइल को दूसरे टेबल तक, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, चौथे से पांचवें टेबल पे लेकर जाता है, और क्योंकि वो पियोन लेकर के जाता है, इस वजह से जो अधिकारी है जो उस फाइल को पियोन से ले रहा है वो फाइल को शक की नजर से नहीं देखता, क्योंकि पियोन ही तो लेकर आया है, डेली लेकर आता है, पियोन तो डेली लेकर आता है फाइलों को। इस वजह से पियोन को देख करके जो अधिकारी हैं जो फाइल को रिसीव करते हैं और फाइल के ऊपर काम करते हैं, वो लोग घबराते नहीं हैं, वो लोग चिंता में नहीं आते। तो जैसे आपकी सरकारी दफ्तर में आपकी फाइल को आ, सरकारी दफ्तर के अंदर पियोन लेकर जाता है और उसे एक टेबल से दूसरे टेबल, दूसरे टेबल से तीसरे टेबल लेकर जाता है। अगर पियोन ना ना ले जाए और उस फाइल को अगर आप लेकर जाएं तो हो सकता है अधिकारी आपको चौंक कर देखे कि अरे आप कौन है, आप क्यों फाइल लेकर आए हैं, फाइल तो हमारा पियोन लेकर आता था, जाइए जाइए, आज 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 हम आपका फाइल नहीं लेंगे, पियोन आएगा तब हम लेंगे। क्योंकि पियोन को पता है कि किस तरह की फाइलें लेनी है, पियोन को पता है कि फाइल में कौन कौन से कागज होने चाहिए, पियोन को पता है कि आ, किस तरह से उसको सजाना है ताकि आ, सरकारी अफसर को ज्यादा समय ना लगे उसको प्रोसेस करने में, उसको अरेंज ना करना पड़े। ठीक उसी तरह से जब आप शरीर के अंदर खाना खाते हैं तो उसको glucose में तोड़ा जाता है, जब कार्बोहाइड्रेट को glucose में तोड़ा जाता है और glucose को insulin रूपी पियोन की जरूरत है सेल के अंदर घुसने के लिए। अगर पियोन नहीं होगा या insulin नहीं होगा, पियोन के रूप में insulin नहीं होगा, तो सेल insulin को स्वीकार ही नहीं करेगी। सेल insulin को तभी स्वीकार कर पाएगी जब उसके साथ insulin होगा। इतनी सी सरल सी बात है। आप देखिए, जैसे आपके घर में कॉलिंग बेल होती है ना, आप कॉलिंग बेल को दबाते हैं तब कुछ देर बाद गेट खुलता है। ठीक उसी तरह से जब insulin जाता है glucose के साथ सेल के घर के दरवाजे पर, तो सेल का दरवाजा खटखटाता है या सेल के सेल को एक कॉलिंग बेल बजाता है या उसके घर में घंटी बजाता है। घंटी बजाता है तो क्या होता है कि सेल थोड़ी देर बाद दरवाजा खोलती है, देखती है पियोन है, वो देखती है insulin है, insulin रूपी पियोन है, तो वो दरवाजा खोल देती है और insulin के जरिए जो है glucose शरीर के अंदर चला जाता है और हमारा काम हो जाता है। अब मान लीजिए ब्लड के अंदर जो glucose था वो अगर कोशिका के अंदर चला गया तो ब्लड में तो glucose कम हो गया, glucose ब्लड में ही रह जाता तो blood sugar बढ़ जाता, blood glucose बढ़ जाता। लेकिन अब क्योंकि ब्लड में रहने वाला glucose कोशिका के अंदर जा चुका है, अब तो ब्लड तो कम हो जाएगा हमारी कोशिका के अंदर, तो ये पियोन की आवश्यकता पड़ती है फाइल ले जाने के लिए। ठीक उसी तरह से insulin की आवश्यकता पड़ती है उस गेट को खटखटाने के लिए। और जब पियोन को देख लेती है, insulin रूपी पियोन को जब आ, जब सेल देख लेती है तब वो दरवाजा खोल देती है। क्योंकि वो दरवाजा क्यों खोलती है? क्योंकि insulin को पहचानती है सेल, उनको पता है कि insulin लेकर आया है तो ये glucose सही glucose है और इसको हम शरीर के अंदर, सेल के अंदर घुसा सकते हैं। अब क्या होता है, आ, insulin अगर बीटा सेल के अंदर आ, जितना पैदा होना चाहिए उतना अगर पैदा होता है, जैसे मान लीजिए अगर glucose आपके शरीर में आ गया 100 ग्राम फॉर एग्जाम्पल, और अगर आपके शरीर के अंदर insulin पैदा हुआ 80 ग्राम, तो 20 बाकी के जो 20 ग्राम एक्स्ट्रा glucose पैदा हो गया है उसको तो सेल के अंदर घुसाने के लिए insulin मौजूद नहीं होगा, क्योंकि insulin पैदा कम हुआ है। अब मान लीजिए 120 ग्राम insulin पैदा हो गया और 100 ग्राम ही glucose आपके शरीर के अंदर गया है, तो यानी कि 20 ग्राम insulin ज्यादा हो गया। तो ये जो ज्यादा या कम हो जाने की प्रक्रिया, उसमें हमें दिक्कत होती है। Insulin अगर ज्यादा पैदा हो गया या insulin अगर कम पैदा हुआ, इन दोनों ही सूरतों में दिक्कत होती है। एक और सूरत में दिक्कत होती है जहां पर insulin होता तो है, लेकिन शरीर की जो सेल है वो पियोन को पहचानने से इनकार कर देती है। वो बोलती है कौन हो तुम insulin, हम तुमको नहीं पहचानते, हमारा तुमसे कोई नाता रिश्ता नहीं है। अब मान लीजिए कि अगर कोई पुराना पियोन रिटायर हो गया और उसकी जगह पर नया पियोन आया, तो हो सकता है कि स्टाफ को उस पियोन से एडजस्ट करने में थोड़ा समय लगे। इस वजह से अगर सिंथेटिक insulin हमारे सिस्टम में जाता है, या कभी-कभी हमारे नेचुरल प्रक्रिया के अंदर सेल जो है वो insulin से रेजिस्टेंट हो जाती है, वो पहचानती नहीं है insulin को, पियोन को नहीं पहचान पाती है, तब उसके कारण से वो अगर insulin पैदा भी हो रहा है और वो जाके घंटी बजा भी रहा है, तो उस नए insulin को देखकर या उस insulin को देखकर कोशिका अपना दरवाजा नहीं खोलती glucose को अंदर लेकर जाने के लिए। तो अगर पर्याप्त मात्रा में glucose बन रहा है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जितना कोश जितना insulin उतना ही आ, उतना ही glucose, कोई दिक्कत नहीं होगी। 100 मिलीग्राम insulin, 100 मिलीग्राम चीनी या 100 मिलीग्राम glucose, तो वो एक एक मिलीग्राम हर हर एक एक मिलीग्राम के साथ पेयर बना के वो जाके सेल के अंदर उसको लेकर जाएगा, ठीक है। लेकिन दूसरे केस में दिक्कत तब होती है जब इंटर insulin कम प्रोड्यूस होता है। अब insulin कम प्रोड्यूस होता है तो सेल के पास glucose को लेकर जाने के लिए इतना insulin ही नहीं बना। जैसे मान लीजिए कि आप आ, क्रिकेट खेलने के लिए गए हैं और आपकी टीम में तो 11 लोग हैं, लेकिन जो सामने वाली टीम है उसमें सिर्फ 6 ही लोग हैं, तो आप क्रिकेट खेल कैसे पाएंगे? नहीं खेल पाएंगे, क्योंकि उनकी टीम में लोग कम है, है ना। तो एक के साथ एक आप प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाएंगे। अगर आप बॉक्सिंग करना चाहते हैं तो सामने वाला कोई बॉक्सर आएगा तब बॉक्सिंग कर पाएंगे। ठीक उसी तरह से अगर insulin कम पैदा हुई है तो ब्लड के अंदर जो glucose आ गया वो ब्लड में ही रह जाएगा, वो कोशिका के अंदर जा नहीं पाएगा। और अगर कोशिका के अंदर ना जा पाए तो आपातकालीन स्थिति हो जाएगी, ब्लड के अंदर ही रह जाएगा glucose, और उसके फलस्वरूप काफी सारी समस्याएं होती है जो कि आगे चल के मैं आपको बताता हूं। Insulin अगर ज्यादा प्रोड्यूस हो तब भी एक दिक्कत है, तब glucose और शरीर glucose मांगता है। कभी-कभी इसकी वजह से क्या होता है कि आपको लो blood sugar हो जाने के कारण आपको कुछ ना कुछ मीठा खाना पड़ता है, कुछ ना कुछ ऐसा खाना पड़ता है जिससे कि आपके शरीर के अंदर जो ज्यादा insulin सेक्रेट हो गया है वो सही तरीके से आ, शुगर को एब्जॉर्ब करके insulin न्यूट्रलाइज हो सके। तो ये कुछ कुछ चीजें होती है। अब हम एक वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि ये प्रोसेस क्या है और होता कैसे है।
एक second,
Your body uses glucose for energy. Glucose metabolism requires insulin, a hormone produced by your pancreas. Here's how normal glucose metabolism works and what happens when you have diabetes, a disease where your body either can't produce enough insulin or it can't use insulin properly. The food you eat consists of three basic nutrients: carbohydrates, protein, and fat. During digestion, chemicals in your stomach break down carbohydrates into glucose, which is absorbed into your bloodstream. Your pancreas responds to the glucose by releasing insulin. Insulin is responsible for allowing glucose into your body's cells. When the glucose enters your cells, the amount of glucose in your bloodstream falls. If you have type 1 diabetes, your pancreas doesn't secrete insulin, which causes a buildup of glucose in your bloodstream. Without insulin, the glucose can't get into your cells. If you have type 2 diabetes, your pancreas secretes less insulin than your body requires because your body is resistant to its effect. With both types of diabetes, glucose cannot be used for energy, and it builds up in your bloodstream, causing potentially serious health complications.
ये आपने एक वीडियो देखी जिसमें कि मैंने जो बताया था उसी चीज को एक वीडियो के माध्यम से रूपांतरण किया गया है। अब मैं आपको एक बार दोबारा ये जो वीडियो चलेगी, क्योंकि ये इंग्लिश में है, मैं आपको जैसे जैसे ये वीडियो आगे बढ़ेगी मैं आपको हिंदी में अनुवाद करता जाऊंगा कि हो क्या रहा है, और मैंने जो समझाया था एग्जैक्टली वही चीज यहाँ पर होती हुई आप देखेंगे।
Your body uses glucose for energy.
हमारे शरीर को glucose चाहिए एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, और पैनक्रियास जो है बीटा सेल्स में insulin बनाता है।
Glucose metabolism requires insulin, a hormone produced by your pancreas. Here's how normal glucose metabolism works and what happens when you have diabetes, a disease where your body either can't produce enough insulin or it can't use insulin properly.
अब जब glucose किस तरह से एब्जॉर्ब होता है हमारे शरीर में, ये हम लोग आगे चल के देखेंगे। और अगर शरीर insulin पर्याप्त मात्रा में नहीं बनाता तो क्या होता है, ये भी हम लोग जानेंगे।
The food you eat consists Of three basic nutrients: carbohydrates, protein, and fat.
अब शरीर के अंदर जब खाना जाता है तो जब स्टमक के अंदर जब खाना जाता है पेट के अंदर, तो पेट में कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम मिलकर खाने को अलग-अलग छोटे हिस्सों में बदलते हैं, जिसको glucose कहते हैं।
During digestion, chemicals in your stomach break down carbohydrates into glucose, which is absorbed into your bloodstream.
अब glucose धीरे-धीरे हमारी ब्लड Stream के अंदर जाता है और ब्लड स्ट्रीम के अंदर जाता है, पैनक्रियास फिर insulin बनाता है ताकि वो absorb हो पाए।
Your pancreas responds to the glucose by releasing insulin.
अब पीले रंग का, पीले रंग का पदार्थ जो आप देख रहे हैं ये insulin है। अब insulin आप देखिए, एक एक insulin एक एक glucose के साथ मिल करके सेल के पास जा रहा है।
Insulin is responsible for allowing glucose into your body's cells.
अब सेल का दरवाजा खटखटाएगा, कॉलिंग बेल मारेगा और कॉलिंग बेल मारेगा तो दरवाजा खुल जाएगा और insulin अंदर चली जाएगी। अब insulin को सेल ने पहचान लिया है, तभी उसने दरवाजा खोला और वो अंदर चला गया।
When the glucose enters your cells, the amount of glucose in your bloodstream falls.
और जैसे ही सेल के अंदर चला गया glucose, तो ब्लड स्ट्रीम के अंदर शुगर की मात्रा जो है अपने आप कम हो गई, क्योंकि शुगर की खपत हो गई।
If you have type 1 diabetes, your pancreas doesn't secrete insulin, which causes a buildup of glucose in your bloodstream.
अब type 1 diabetes में pancreas बनाता ही नहीं है insulin, और अगर बनाता ही नहीं है तो उससे क्या होता है, आपके ब्लड स्ट्रीम में सिर्फ glucose रह जाता है, उसको पचाने की क्षमता तो शरीर के पास रहती नहीं है।
Without insulin, the glucose can't get into your cells.
और क्षमता ना रहे, अगर insulin ना रहे, तो सेल के अंदर glucose को घुसने की अनुमति नहीं मिलती है।
If you have type 2 diabetes, your pancreas secretes less insulin than your body requires because your body is resistant to its effect.
और अगर type 2 diabetes हो तो जिस मात्रा में बनना चाहिए, आप देखिए सफेद सफेद glucose अकेले रह जा रहे हैं, उसके साथ पीला पदार्थ नहीं है, यानी कि जिस मात्रा में शुगर बना उस मात्रा में insulin नहीं बन पाया। और insulin के रहते हुए भी कभी-कभी अंदर नहीं जाने देता है glucose को, बहुत ज्यादा insulin की जरूरत पड़ती है तब जाके वो द्वार खुलते हैं।
With both types of diabetes, glucose cannot be used for energy when it builds up in your bloodstream, causing potentially serious health complications.
इन दोनों तरी इन दोनों तरीकों में insulin या तो बनता नहीं है पर्याप्त मात्रा में, या तो जो बनता है उसको शरीर पहचानता नहीं है, जिसकी वजह से ब्लड स्ट्रीम के अंदर बहुत ज्यादा glucose हो जाता है। अब देखिए अभी ब्लड स्ट्रीम के अंदर ये जो glucose है सफेद रंग का, उसके साथ पीला पदार्थ नहीं है, उसके साथ पीला पदार्थ होगा तभी जाकर वो सेल के अंदर जा पाएगा। आशा करता हूं कि इस डाइट वीडियो प्रेजेंटेशन से आप समझ पाए हो कि ये किस तरह से काम करता है। अब इसके कंसीक्वेंसेस समझते हैं। है तो हालांकि इसके बहुत सारे कंसीक्वेंसेस, लेकिन हम कुछ ही कंसीक्वेंसेस को समझेंगे। इसका फलस्वरूप क्या होता है, जब आपके शरीर के अंदर glucose की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और आ, मतलब वो glucose जो है सेल के अंदर नहीं घुस पाता, तो ग्लाइकोसिलेशन नाम का एक नाम की एक चीज होती है, जिसमें क्या होता है, शुगर के मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बॉन्ड करते हैं प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स के साथ। हमारे शरीर के अंदर कुछ ट्रांसपोर्टर्स होते हैं जिनको हम आ, कह, कह सकते हैं हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन या लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। ये जो एचडीएल और एलडीएल, आपने शायद ये टर्म पहले भी सुना होगा, ये जो है ये ट्रांसपोर्टिंग एजेंट्स होते हैं। ये क्या काम करते हैं हमारे शरीर के अंदर, ये कोलेस्ट्रॉल को और ट्राइग्लिसराइड्स को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर के जाते हैं। अब आप गौर कीजिए, कि जैसे लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन है, तो इसका नाम देखिए लिपोप्रोटीन, क्या है ये? लिपोप्रोटीन, ये प्रोटीन है एक तरह का। अब होता क्या है कि शुगर जब ब्लड के अंदर मिक्स ज्यादा हो जाता है तो वो ब्लड के अंदर हमारे जो लिपोप्रोटीन है लो डेंसिटी, देखिए एलडीएल अपने आप में बुरा नहीं है, एलडीएल या एचडीएल दोनों ही अपने आप में बुरे नहीं है, लेकिन एलडीएल जब लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन के साथ, प्रोटीन के साथ शुगर का मॉलिक्यूल जुड़ जाता है, तब वो एक इनसेपरेबल बॉन्ड बनाता है, या वो एकदम ऐसे गोंद की तरह या मैदे की तरह चिपक जाता है, फिर हटा नहीं सकते उसको। तो शुगर जो आपके ब्लड में अधिका, अधिकाधिक मात्रा में जो शुगर प्रवाहित हो रहा है, वो जब लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन के साथ जब चिपक जाता है तो वो एक ऐसा बॉन्ड बनाता है जो पैथोजेनिक है, जो कि शरीर के अंदर कीटाणुओं को बनाने का, शरीर के अंदर विकार पैदा करने का, शरीर के अंदर नुकसान पहुंचाने का काम कर सकते हैं, जो कि आपके शरीर के अंदर इन्फेक्शन हो जाए ऐसा एक माहौल पैदा करते हैं, शरीर के अंदर एक अनुकूल परिस्थिति पैदा करते हैं इन्फेक्शन के लिए, तरह तरह के आ, आ, मतलब अलग अलग तरह की माइक्रोबॉडीज के लिए एक प्रतिकूल परिस्थिति, अनुकूल परिस्थिति अनुकूल परिस्थिति पैदा करते हैं। तो एलडीएल बुरा नहीं है, एलडीएल के साथ जब शुगर का मॉलिक्यूल मिल गया तब बुरा है, ठीक है। अब जो एलडीएल है वो जब शुगर के मॉलिक्यूल के साथ मिक्स हो जाता है तब एक एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट बनाता है, जो कि एक बहुत ही चिपचिपा पदार्थ होता है, और ये चिपचिपा पदार्थ आपकी धमनियों और सिराओं में जम जाता है। आप जो यहाँ पीले रंग का देख रहे हैं, पीले या सुनहरे रंग का, ये वही ऑक्सीडाइज एलडीएल है, या वही चीनी के साथ मिक्स होके जो चिपचिपा पदार्थ बनता है वो है। अगर ये आपके धमनियों और सिराओं में लगातार अगर शुगर की मात्रा ज्यादा है, और एलडीएल तो हर किसी के शरीर में होता ही है, तो वो उसके साथ जब मिक्स होना शुरू होता है तो धीरे धीरे आपकी धमनियों और सिराओं को ब्लॉक करना शुरू कर देता है, और ब्लॉक करने के बाद तरह तरह की दिक्कतें आपको आती हैं। वो चाहे हार्ट की समस्या हो, बहुत सारे लोगों को आजकल 25-25 साल की उम्र में जो है हार्ट अटैक की समस्या हो रही है, वो काफी हद तक इस कारण की वजह से क्योंकि वो अपने शरीर के अंदर ग्लूकोज को बैलेंस नहीं कर पा रहे, क्योंकि दिन में खाना तो तीन टाइम खाएंगे और शरीर के अंदर जो खाना खा रहे हैं उससे ग्लूकोज पैदा भी शरीर दिन में तीन बार होगा, लेकिन अगर वो नियमित मात्रा में ना हो, अगर उसे सही तरीके से insulin के द्वारा पचाया ना जाए, तो काफी ज्यादा नुकसानदेह चीजें हमारे शरीर के अंदर हो सकती है। हार्ट की समस्या हो सकती है, धमनियां और सिराओं की समस्या हो सकती है, बीपी की समस्या हो सकती है, किडनी की समस्या हो सकती है, आंखों की समस्या हो सकती है, हमारे प्रजनन तंत्र से रिलेटेड समस्या हो सकती है। शायद इसी वजह से कहते हैं कि diabetes is the mother of all diseases, क्योंकि सारी की सारी समस्याएं diabetes की वजह से होना संभव है। तो ये एक प्रोसेस को मैंने आपको बताया कि किस प्रोसेस से ये सारी चीजें आपके सिस्टम के अंदर होती हैं। अब ये समझते हैं कि दवाइयों, दवाइयां करती क्या हैं हमारे शरीर के अंदर। जब हम diabetes के लिए दवाई लेते हैं तो उनका फंक्शन क्या है, उनको किस तरह से ये परफॉर्म करती हैं। इसका पहला, सबसे पहला आ, कैसे हमारे बॉडी को अफेक्ट करती है ये हम समझते हैं। इसका सबसे पहला काम क्या है कि पैनक्रियास में कुछ ऐसे ऐसे केमिकल जाते हैं जो कि insulin को रिलीज करने के लिए शरीर को बाध्य करते हैं, शरीर की शरीर से insulin पैदा करवाते हैं। जैसे गाय दूध देती नहीं है, गाय से दूध निकाला जाता है, ठीक उसी तरह से ये जब मेडिकेशन अंदर जाती है तब ये शरीर के अंदर कुछ ऐसे केमिकल चेंजेस करती है कि शरीर खुद ब खुद insulin पैदा करना शुरू कर देता है। इसमें कुछ बुराई नहीं है, लेकिन जब लंबे समय में आदी हो जाता है शरीर इसके, तब वो खुद ब खुद बनाता ही नहीं है, वो वेट करता है कि दवाई आएगी तब हम बनाएंगे, भाई अभी खुद से क्यों बनाए, दवाई आएगी तब बनाएंगे, आदी हो जाता है शरीर। अभी क्या है कि दूसरा फंक्शन क्या है दवाइयों का, दूसरा फंक्शन ये है कि शुगर जो है हमारे लिवर के अंदर भी स्टोर होता है, तो ग्लाइकोजन नाम से स्टोर होता है, तो उसको स्टोर लिवर ना कर पाए ऐसे ही ऐसी एक व्यवस्था पैदा करती है ताकि वो शुगर ज्यादा रिलीज ना करे, क्योंकि <clears throat> glucose अगर लिवर भी रिलीज करेगा तो एकदम से बाहर से भी आ रहा है और एकदम से शरीर के अंदर से भी आ रहा है तो ज्यादा हो जाएगा। इस वजह से लिवर को रोकती है शुगर को रिलीज करने से। इसके अलावा <clears throat> carbohydrate का जो ब्रेकडाउन है, कार्बोहाइड्रेट जो glucose में कन्वर्ट होगा, उन एंजाइम्स को ब्लॉक करती हैं हमारे इंटेस्ट, इंटेस्टिन के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ पाए, कार्बोहाइड्रेट को टूटने ही नहीं देती है, ये इसका एक फंक्शन है। इसके अलावा insulin की सेंसिटिविटी को बढ़ाती है। इसके बहुत सारे कारण हैं, सेल काफी सारे कारणों की वजह से सेंसिटिव हो जाता है insulin से। वो जैसे मान लीजिए आपकी वाइफ है, तो वाइफ तो आप ही की है, लेकिन कभी कभी आपसे रूठ जाती है, तो अगर आपकी वाइफ आपसे रूठ जाती है तो आपकी छोटी मोटी कही हुई बातों को भी हो सकता है ना माने। ठीक उसी तरह से insulin का और सेल का भी वैसा ही रिश्ता है। कभी कभी insulin से सेल रूठ जाती है और रूठ जाती है तो उसको पहचानने से इनकार कर देती है, जाओ हम तुम्हें नहीं पहचानते, जाओ हम तुमसे बात नहीं करेंगे। तो आसान शब्दों में इतना ही समझिए कि जब insulin के रहते हुए भी सेल उसको पहचानने से इनकार कर देती है तो वो insulin की सेंसिटिविटी उसको कह सकते हैं। और ये सेंसिटिविटी एक बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन मैं डेप्थ में नहीं जाऊंगा क्योंकि आज थोड़ा टेक्निकल ऑलरेडी मैं हो चुका हूं। तो किडनी की जो एबिलिटी है शुगर को लेने की, वो भी दवाइयों से थोड़ी कम हो जाती है। इसके अलावा हमारे शरीर के अंदर जो फूड का मूवमेंट है, हमारा जो मेटाबॉलिक रेट है, उसको भी इफेक्ट दवाइयां करती है जब हम फार्मास्यूटिकल मेडिसिन लेते हैं तब। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं जो कि आ, मतलब अल्प समय के लिए तो अच्छी चीज होती है क्योंकि आपातकालीन स्थिति में दवाइयां हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। आ, इमरजेंसी सिचुएशन में जो चीजें दवाइयां कर सकती हैं वो चीज और कोई भी चीज ब्रह्मांड में कर नहीं सकती। ये आपातकालीन स्थिति में तो ये सारी चीजें ठीक है, लेकिन लंबे समय तक जब ये सारी चीजें होती है तो शरीर के अंदर एक दबाव पैदा होता है और शरीर को एक केमिकल की मदद से एक खास फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है। लेकिन अगर हम न्यूट्रिशन की बात करें तो रेनेटस के न्यूट्रिशन अगर हम लेते हैं तो इससे हमारे शरीर के ऊपर क्या फर्क पड़ता है या इससे हमारे शरीर के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी थोड़ा समझते हैं। ये क्या करता है कि शरीर की बीटा सेल की जो पैनक्रियास के अंदर जो बीटा सेल होते हैं उसकी जो insulin पैदा करने की नेचुरल क्षमता जो है, प्राकृतिक क्षमता है, उस प्राकृतिक क्षमता को बढ़ाता है। यानी कि पैनक्रियास के अंदर जाके उसके केमिकल की मदद से उसको कोई जबरदस्ती काम करने के लिए मजबूर नहीं करता। ये उसको कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तुम पैन, पैनक्रियास तुम बीटा सेल को कहो कि insulin को रेगुलेट करे, insulin को बढ़ाए। तो अब क्या है कि पैनक्रियास को इतना मजबूत कर देते हैं हम, बीटा सेल्स को इतना मजबूत कर देते हैं कि अपना काम वो करे, पहले ही करे। क्योंकि जब आप पैदा हुए थे, जब आप 10 साल 20 साल 30 साल के हुए थे, तब तो ये प्रॉब्लम आपको थी नहीं, तब आपके शरीर के अंदर बीटा सेल कमजोर नहीं थी, तब आपके शरीर के अंदर बीटा सेल मजबूत थी। तो मजबूत बीटा सेल कमजोर हो जाती है बहुत सारे कारणों से। तो ये क्या करता है सप्लीमेंट, उसको फिर से जाके मजबूत करता है, उसको बाध्य नहीं करता, उससे जबरदस्ती कुछ नहीं करवाता, सिर्फ उसको सशक्त करता है, उसको मजबूत करता है, उसको अपना फंक्शन परफॉर्म करने में हेल्प करता है। इसके अलावा और क्या करता है, हमारे ब्लड का पीएच और हमारे बॉडी का पीएच बढ़िया बनाए रखता है। क्योंकि अगर हमारे शरीर का, हमारे ब्लड का पीएच बढ़िया बना बना रहेगा तो वो एक लेस फेवरेबल एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा पैथोजेनिक बैक्टीरिया के लिए। आ, और ये क्या करता है, लिवर को लेस रिएक्टिव बनाता है glucose से। अगर आप बहुत ज्यादा glucose लेते हैं तो लिवर भी एकदम हाई अलर्ट मोड में रहता है कि कब glucose आएगा, तो यार मुझे एक्स्ट्रा glucose को सेव करना पड़ेगा, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोजेनेसिस बोलकर एक प्रक्रिया होती है जिससे शरीर ग्लाइकोजन के तौर पे glucose को अपने अंदर सेव करके रखता है कि कभी अगर जरूरत पड़ेगी तो उसको रिलीज करके ये कर देंगे, यूज कर लेंगे। तो लिवर के ऊपर भी बर्डन कम पड़ता है अगर अगर हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स लेते हैं तो वो glucose की सिंथेसिस भी बहुत आसान हो जाती है और ब्लड के अंदर जो इन्फेक्शन वाला वातावरण बन रहा था ज़्यादा चीनी के प्रभाव में या ज़्यादा glucose के प्रभाव में, वो नहीं बनता है अगर हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स को लेते हैं तो। इसके होने वाला जो प्रभाव है वो कम पड़ता है। इसके अलावा दो चीजें हैं, या तो अगर आपके शरीर के अंदर शुगर बढ़ रहा है तो या तो शुगर खाना बंद कर दे या उसकी शुगर को पचाने की काबिलियत को बढ़ा ले। दोनों में से कौन सा करना उचित है?
खाना कम तो कर ही सकते हैं, लेकिन उसको पचाने की काबिलियत अगर बढ़ा दे तो हमारी प्रॉब्लम वहां भी सॉल्व हो जाएगी। तो ये क्या करता है, न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स हमारे क्या करते हैं कि हमारे शुगर को, बॉडी की जो डाइजेस्ट करने की एबिलिटी है, वो चीनी को डाइजेस्ट करने की, glucose को डाइजेस्ट करने की जो क्षमता है उसको बढ़ा देते हैं। और केमिकली ब्लॉक नहीं करते शुगर को, वो सिर्फ शरीर की नेचुरल क्षमता को बूस्ट करते हैं। इसके अलावा insulin सेंसिटिविटी को भी कम करते हैं। कैसे सेंसिटिविटी को कम करते हैं? अब जब कोई भी नेचुरल पदार्थ जब शरीर से दोस्ती करके शरीर के अंदर जाता है तो शरीर उसको उसके साथ धक्का मुक्की नहीं करता है। अब आप खुद ही सोचिए, आप अपने दोस्त के साथ जाएंगे तो आप धक्का मुक्की या लड़ा, लड़ाई झगड़ा तो नहीं करेंगे ना, क्योंकि आप उसको जानते हैं, वो आपको जानता है, आपके बीच में एक एक अच्छा संबंध है। तो लेकिन जब कोई एक दूसरे को नहीं जानता है तो उनमें ज्यादा बहस या ज्यादा धक्का मुक्की होने का चांस है। ठीक उसी तरह से जब रेनेटस के प्रोडक्ट्स शरीर के अंदर जाते हैं, सिस्टम के अंदर जाते हैं, अब वो चाहे जैन प्रो हो, चाहे रेनेटस नोवा हो, चाहे काड़ायु हो, चाहे इम्यूजैंथ हो, ये शरीर के अंदर क्योंकि ये नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं तो ये शरीर के अंदर जाकर शरीर से दोस्ती बना लेते हैं और दोस्ती होने के बाद इनका कोई रिएक्शन या इनका कोई दुष्प्रभाव शरीर के साथ नहीं होता। और ये insulin को, आ, सेल को सेंसिटिविटी जो है सेल की insulin के प्रति, उसको भी कम करते हैं। यानी कि सेल जो नाराज थी insulin से, उनकी नाराजगी में पैचअप करवा देते हैं, वो काउंसलर का काम करते हैं। इसके अलावा और क्या काम क्या होता है, ये मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करते हैं, इम्यून परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं, क्योंकि इसके अंदर विटामिन बी वन और ए एल ए होता है, अल्फा लिनोलिक एसिड। ये दोनों ही हमारे मेटाबॉलिज्म को, मतलब चीनी को पचाने की या glucose को पचाने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। विटामिन बी वन हमारे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स में है, हर कह लीजिए हमारे हर प्रोडक्ट के अंदर विटामिन बी वन है, और हमारे खास करके रेनेटस नोवा के अंदर और जैंथ प्रो और और इम्यूजैंथ के अंदर अल्फा लिनोलिक एसिड भी है, जो कि हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है, glucose की मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। इसके अलावा जो ऑलरेडी डैमेज हो चुका है, नर्व सेल्स को डैमेज हो चुका है, हमारी धमनियों और सिराओं को अभी तक जो नुकसान पहुंच चुका है एक्स्ट्रा शुगर की वजह से, उसकी भरपाई भी करता है। तो ये सारे फंक्शंस को परफॉर्म करता है। अब आपको क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए? आपको सिर्फ सप्लीमेंट के भरोसे रहना चाहिए? शायद नहीं। आपको, लोगों को पता है कि वो अपने डाइट का ख्याल रखेंगे, सब कुछ रखेंगे, फिर भी वो इंश्योरेंस कराते हैं, फिर भी वो हेल्थ इंश्योरेंस कराते हैं। क्यों? क्योंकि सारी चीजों को देखभाल करने के बाद भी इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो बीमार नहीं पड़ेंगे। सारी चीज ठीक करने के बाद भी इसको, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो मरेंगे नहीं, इस बात की गारंटी कि मरेंगे जरूर, है ना। तो अभी क्या है, खैर ये तो समझाने की बात हुई, कोई ऊपर वाला ना करे कि किसी के साथ ऐसा हो, लेकिन प्रिकॉशन क्या क्या रखने हैं हमें, क्या क्या परहेज रखने हैं, या क्या क्या नेचुरल रेमेडीज हैं जो कि हमें diabetes को को के सिम्टम्स को सिम्टमेटिक रिलीफ देने में हमें मदद कर सकती है। सबसे पहले तो आपको जो रिफाइंड शुगर है अपने डाइट से उसको बंद कर देना है। कोई तो कारण होगा जिसकी वजह से गुड़ को हेल्दी माना जाता है और चीनी को बुरा माना जाता है। चीनी के अंदर बहुत ज़्यादा कह लीजिए चीनी को प्रोसेस करने के लिए सिंथेटिक्स का इस्तेमाल होता है, आ, मतलब एक केमिकल का इस्तेमाल होता है। तो अगर आप रिफाइंड शुगर या शुगर को बंद कर देते हैं तो आपके शरीर के अंदर जो शरीर ने सेव करके रखा है लिवर में glucose, उसको इस्तेमाल करता है। आपके लिवर के ऊपर फैट की कोटिंग हट जाती है, आपका पैनक्रियास में बीटा सेल ज्यादा सक्रिय हो जाते हैं जब आप शुगर को ब्लॉक कर देते हैं अपनी डाइट से। शुगर नुकसानदेह तो होता ही है, आपको अगर यूज करना है आप शहद या आप गुड़ इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी थोड़ी बहुत मात्रा में। अगर आप को Diabetes को किस में सिम्टोमेटिक रिलीफ चाहिए तो सप्लीमेंट के साथ साथ आपको अपने डाइट में हेल्दी फाइबर ऐड करना है। आप देखेंगे कि जो प्लेट में हरा हरा जो हिस्सा है उसमें फाइबर ही फाइबर है, उसके अंदर गूदा ही गूदा है। तो आप अगर इस तरह से ग्रीन वेजिटेबल्स या फ्रूट्स खाते हैं तो उसमें फाइबर बहुत अच्छी खासी तादाद में होता है और फाइबर आपके शरीर के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स और glucose की रिलीज को स्लो कर देता है, जो कि आपके सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगती। एक्सरसाइज आपको रेगुलरली करनी चाहिए, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो बीटा सेल्स एक्टिव रहती है, आपके शरीर के अंदर गर्मी पैदा होती है और किसी भी तरह के अंग प्रत्यंग जो हैं वो शिथिल नहीं होते। इसके अलावा आपको एक लो कार्ब या, या लो कैलोरी डाइट की जरूरत है। अभी तक देखिए, हम लोग बहुत सारे लोगों को ये सोचना पड़ता है कि भाई जीने के लिए खा रहे हैं या खाने के लिए जी रहे हैं। हम लोगों को जिंदा रहने के लिए, अपने शरीर को स्वस्थ रहने के लिए जितना खाना खाना चाहिए उससे कई ज्यादा खाना हम खाते हैं, और जब ओवरलोड हो जाता है हमारी इस मशीन के ऊपर तब जाकर दिक्कत आती है। तो अगर आप सिस्टमेटिकली खाते हैं, अगर आप पोर्शन साइज आपकी कम रहती है, खाना अगर आप सीमित मात्रा में खाते हैं, लो कैलोरी डाइट या लो कार्ब डाइट अगर आप मेंटेन करते हैं, लिमिट में फूड खाते हैं, लिमिट में खाना खाते हैं, तो आपको ये Diabetes वाली समस्या कम होगी। या आपको अगर ऑलरेडी है तो ये समस्या अगर नहीं है तो होगी नहीं, और अगर ऑलरेडी है तो इससे आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल पाएगी। इसके अलावा इंटरमिटेंट फास्टिंग भी कर सकते हैं, यानी कि आठ घंटे कुछ ना खाएं, मतलब शाम का खाना काफी जल्दी खा लें, देर रात तक ना खाएं, और सुबह उठ के फिर अगला खाना खाएं। मतलब एक खाने और दूसरे खाने के बीच में आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे का गैप भी आप रख सकते हैं। किसकी किसी किसी के लिए ये संभव नहीं होता है, इसलिए मैं हर किसी को ये सलाह नहीं दूंगा। आपको जैसा ठीक समझ में आता है आप वैसा कर सकते हैं, बाकी की सारी चीजों को मान, मानते हुए। आप फिक्स्ड मील टाइम मेंटेन करिए। अगर आपको सात बजे शाम को खाना खाना है तो आप हर दिन सात बजे ही खाइए। ऐसा नहीं कि कभी सात बजे खा लिया, कभी साढ़े आठ बजे खा लिया, कभी नौ बजे, कभी ग्यारह बजे। आपके शरीर में insulin पैदा होना शुरू हो जाता है। आपके शरीर के अंदर आपके घ्रेलिन सेक्रेट होना शुरू हो जाती है, जिससे आपको भूख लगना शुरू होती है। और घ्रेलिन के सेक्रेट होने के साथ साथ धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा insulin आपके शरीर के अंदर सेक्रेट होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपको तेज भूख लगती है। आप देखें कि अगर आप सात दिन तक अगर लगातार सात बजे खाना खा लें तो आपको आठवें दिन अपने आप सात बजे भूख लग जाएगी, क्योंकि बॉडी क्लॉक उस हिसाब से एडजस्ट हो जाती है। अभी क्या है कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और गुड प्रोटीन आपको खाना है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? जैसे होल होल ग्रेन्स, या जैसे ये आप प्लेट में देख सकते हैं कि <clears throat> ज्वार, बाजरा या अलग अलग तरह के आ, मतलब चना, मूंग, इन सब के अंकुर अंकुरित करके ये सारी चीज़ें आप खा सकते हैं। ये अच्छे इसमें प्रोटीन्स भी होते हैं और इसमें जो कार्ब्स होते हैं वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होते हैं, जो कि आपके शरीर को फायदा पहुंचाते हैं। तो जब आप खाएं तो ये सारी चीज़ें खाएं और ओवर ईटिंग यूजुअली ना करें। समय से सोना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको आ, सही तरीके से आ, अगर diabetes चाहते हैं आपकी ना हो, या अगर हो चुका है तो उसके तकलीफ को कम करना चाहते हैं, आने वाले एज में अगर आप चाहते हैं कि आपको दूसरी, तीसरी, चौथी बीमारी ना लग जाए, तो आप रेनेटस के प्रोडक्ट्स का सेवन करें। और इस तरीके से आप किसी को बता सकते हैं कि रेनेटस के प्रोडक्ट्स किस तरीके से फ़ायदा करते हैं हमारे शरीर के अंदर, हमारे प्रोडक्ट्स किस तरह से फ़ायदा करते हैं। अगर किसी को diabetes है तो वो क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं और किस तरीके से वो शरीर का जो पियोन है, जो insulin को सेल से पहचान करवा देता है, दोस्ती करवा देता है, ताकि insulin सही मात्रा में पैदा भी हो और insulin सही तरीके से फंक्शन भी परफॉर्म कर पाए। तो आशा करता हूं कि आज का जो आज की जो जानकारी थी वो आपको समझ में आई है। अब मैं चाहूंगा कि अगर आपके कोई सवाल।
रिजल्ट प्रूवन प्रोडक्ट है रेनेटस नोवा, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्रमाणित है। बिना कोई साइड इफेक्ट के आज ही ऑर्डर करें रेनेटस नोवा, आपके भरोसे और फिटनेस का साथी।